मेरा मस्जिद का है तोड़ दिया आप गंदा इंसान। हम लोग जा चाहते हैं हिंदू को हिंदू नहीं चाहते।
अच्छा। अब हिंदू मुस्लिम सब नहीं ना तुम करोगे, सब लोग भाई भाई है ना।
हाँ दोस्तों, अभी हम गोल घर को कवर करने आए हुए थे। एक बच्चा मिल गया, नाम इसका आयान है। क्या क्यों बाबू आयान नाम है?
हाँ।
और इस बच्चे से जब बातचीत हुई ना तो कुछ ऐसा निकल के आया कि हमें लगा कि आप लोगों को भी इससे मिलवाना चाहिए। दरअसल हमारे देश में जो आजकल चल रहा है, आ, आप सब लोगों ने कल सोशल मीडिया या फिर टीवी पे देखा होगा कि दिल्ली में आ, जो कल परसों दंगा हुआ था, उसके बाद मस्जिद को पे जो है बुलडोजर चला, ऐसा खबर हर जगह जो है फैला हुआ है। उसी खबर के बारे में इस बच्चे ने कुछ ऐसा कहा कि चौंक गए हम और हमें लगा कि अब आपसे अब मिलवाना होगा इसको।
मेरा मस्जिद का है तोड़ दिया आप गंदा इंसान है।
मोदी जी गंदा इंसान है। कैसे पता चला कि तुम्हारा मस्जिद टूट गया है?
आए मोबाइल में देखे हैं।
कैसे पता चला? मोबाइल में देखा। तो इधर आके आराम से बैठो, आराम से। मोबाइल में देखा कि तुम्हारा मस्जिद तोड़ दिया गया है दिल्ली में। हाँ? तो तुमको और कुछ नहीं बताया गया कि काहे टूटा है? मस्जिद नहीं तोड़ा गया है बाबू, मस्जिद के आगे जो गेट था जो सड़क पे बना हुआ है उसको तोड़ा गया था। अच्छा, तुमको ये बात पता है कि तीन चार दिन पहले वहां पे लड़ाई हुआ था सब में? तो पता है काहे लड़ाई हुआ था?
नहीं पता।
नहीं पता है। हिंदू लोग जब आया था जुलूस लेके, उसी में पत्थर चला था तो लड़ाई हुआ था, ये बात तुमको पता है? तो वहाँ जो लड़ाई हुआ था तो दोनों जो है हिंदू लोग भी और मुसलमान लोग भी, जो दोनों भाई भाई होते हैं लेकिन लड़ गए थे, तो वो लोग के लिए ही वहाँ पे पुलिस आया था और सड़क पे जो बना हुआ था मस्जिद उसको तोड़ दिया गया था।
मस्जिद न टूटा है सड़क वाला
हाँ? हाँ
तो अपना ही ना है।
हाँ, तो अपना तो दोनों है। तो अब वहाँ के लोगों से क्या कहना चाहूंगा कि हिंदू मुस्लिम दोनों को से लड़ाई मत कीजिए।
हिंदू मुस्लिम में लड़ाई नहीं कीजिए।
बोलो कि हम हम लोगों का भारत है, आप लोग लड़ाई मत कीजिए। इधर देख के, कैमरा में देख के बोलो,
हम लोग का भारत है, आप लोग लड़ाई मत कीजिए।
बोलो जय हिंद।
जय हिंद।
तो ये मासूम बच्चा आप लोगों से आग्रह कर रहा है और मेरे तरफ से भी आग्रह है, बोलो।
हम लोग जा चाहते हैं हिंदू को हिंदू नहीं चाहता है।
अच्छा, कौन कहा कि हिंदू नहीं चाहता है? हम हिंदू हैं, चाहते हैं ना तुमको, इतना अच्छा से बैठा के बात कर रहे हैं ना,
और दूसरा नहीं चाहता है।
सब चाहता है। तो उन लोग से भी बोलो कि आप लोग काहे नहीं चाहते हैं। बोलो इधर कैमरा में बोलो,
आप लोग काहे नहीं चाहते?
हम आपके साथ कुछ गलत थोड़े किए हैं,
हम आपके साथ गलत थोड़े किए।
ये आपका भी और हमारा भी भारत है।
आपका भी हमारा भी भारत।
अब बाकी जो लोग लड़ रहे हैं दिल्ली में उन लोगों को कहो कि आप लोग शांत होइएगा कि नहीं, इधर देख के बोलो।
आप लोग शांत हो कि नहीं?
हाँ, आप लोगों को लड़ने का अधिकार कौन दिया है?
लड़ने का अधिकार कौन दिया?
तो अब हिंदू मुस्लिम सब नहीं ना तुम करोगे, सब लोग भाई भाई है ना।
हाँ।
चलो अब हिंदू लोग भी तुमको देखो, हम हिंदू हैं, देखो हाथ में कंगन बांधे हुए हैं, तुम्हारे भैया जैसा बात कर रहे हैं ना।
तो अब तुम्हारे मन में ये नहीं ना रहेगा कि हिंदू मुस्लिम लोग, हिंदू लोग बदमाशी करता है।
नहीं वो जीता है वही से।
हाँ, मोदी जी मोदी जी पे बहुत गुस्सा है ये लड़का, लेकिन मोदी जी भी देश के प्रधानमंत्री हैं, वो भी गलत नहीं करेंगे, ठीक ना।
हम्म।
बाकी इस बच्चे का वीडियो आपको दिखाने के पीछे हमारा मकसद एक है, आ?
पेपर में दीजिएगा। पेपर में दीजिएगा।
ठीक, पेपर में देने के लिए लड़का बोल रहा है। और इस वीडियो को बनाने के पीछे मकसद एक है कि आप लोग जितने भी जो लोग हैं, चाहे वो हिंदू धर्म के हो, मुस्लिम धर्म के हो, आप लोग आपस में जिस तरह से लड़ने का काम करते हैं, हमारे आने वाले पीढ़ी पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, एक दूसरे के प्रति कैसा नफरत बन रहा है, वो आप लोग यहाँ से द- समझिए और फील कीजिए इस बात को। और हम लोग किस तरह से किस ओर जा रहे हैं वो भी समझने की जरूरत है। इसलिए।